Hello students and viewers, welcome to the channel. आज जिस फंगस को हम पढ़ेंगे वो है Ustilago. Ustilago एक ऐसी फंगस है जो कि क्रॉप की को काफ़ी नुकसान पहुंचाती है और अधिकतर जो धान्य फसलें होती हैं उनके ऊपर इसका इन्फेक्शन होता है और ये दाने जो होते हैं उनको डिस्ट्रॉय कर देती हैं। यदि इन्फेक्शन बहुत सीवियर होता है तो वो दानों को डिस्ट्रॉय कर देती है। अगर हम किसी गेहूँ के खेत में जाएं तो वहाँ पर कई बार हमको बालियों के ऊपर बालियाँ काली काली होती हैं। कई बार गेहूँ इस तरीके का आता है, दाने इस तरीके के आते हैं कि उनके अंदर ब्लैक ब्लैक स्पॉट्स नज़र आते हैं गेहूं के दानों के ऊपर। वो सब Ustilago के इन्फेक्शन के कारण होता है। मक्की के अंदर भी कई बार हमको ब्लैक स्पॉट्स दिखाई देते हैं, वो भी Ustilago का इन्फेक्शन है। कई बार हम लॉन में बैठे होते हैं तो जब हम घास का इन्फ्लोरेसेंस देखते हैं तो उसमें भी कई सारे जो पुष्पक्रम हैं या कई सारी घास की जो बालियां हैं वो ब्लैक हो जाती हैं। This is due to the infection of Ustilago which destroy the seeds of that particular crop. अगर हम सिस्टमेटिक पोजीशन देखें Ustilago की तो उसका डिवीजन माइकोटा या बेसिडियो माइकोटा फाइलम है, sub phylum Ustilaginomycotina, class Ustilaginomycetes, order Ustilaginales, family Ustilaginaceae and genus Ustilago. As you can see in this diagram, in this photograph आपको ब्लैक ब्लैक स्पॉट्स दिखाई दे रहे हैं। This disease is called as smut disease. तो Ustilago से जो इन्फेक्शन होता है वो स्मट डिजीज़ होता है। ये दो तरह का हो सकता है smut, loose smut and covered smut. आपको दिखाई दे रहा है पूरा जो बाली है उसके अंदर ब्लैक कार्बन जैसा मास सीड्स के अंदर दिखाई दे रहा है। So this is the infection of Ustilago. Ustilago एक ऑब्लिगेट पैरासाइट नहीं है क्योंकि इसको हम आर्टिफिशियल मीडियम के अंदर भी कल्चर कर सकते हैं। हालांकि प्राकृतिक रूप से Ustilago मेडिस के अलावा Ustilago की सारी जो जातियां हैं उन सब वो सब होस्ट के ऊपर इन्फेक्शन कॉज करती हैं और परजीवी के रूप में रहती हैं, लेकिन Ustilago मेडिस को आर्टिफिशियल मीडियम में कल्चर किया जा सकता है। और मक्का के जो स्मट डिजीज़ है उसको छोड़कर Ustilago के जो तंतु हैं या माइसीलियम है वो पूरे के पूरे परपोषी में फैला रहता है। That is the infection is systemic. Now कुछ धान्य फसलें जिनके ऊपर स्मट डिजीज़ होती है। दो तरह की डिजीज़ मैंने आपको बताई, loose smut and covered smut. दोनों के बीच का डिफरेंस हम आगे पढ़ेंगे। Ustilago न्यूडा जो कि बार्ले के अंदर, जौ के अंदर loose smut of barley cause करती है। Ustilago nuda variety tritici loose smut of wheat cause करती है। Ustilago avenae loose smut of oat जई के ऊपर इन्फेक्शन कॉज करती है। और Ustilago मेडिस मक्के के अंदर स्मट डिजीज़ कॉज करती है। अगर हम कवर्ड स्मट की बात करें तो Ustilago हॉर्डियाई जो कि बार्ले के ऊपर कवर्ड स्मट डिजीज़ कॉज करती है और Ustilago कोलेराई जो कि ओट में कवर्ड स्मट डिजीज़ करती, शो करती है। तो ये कुछ सीरियल्स थी जिनके ऊपर लूज एंड कवर्ड स्मट पाया जाता है। Now the distribution, जहाँ पर भी इंडिया में जहाँ पर भी वीट ग्रो करता है वहाँ पर इनका इन्फेक्शन हो सकता है, लेकिन वीट अधिकतर नॉर्थ में ज़्यादा होता है। पंजाब है, उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, इनके अंदर वीट ज़्यादा ग्रो होता है, तो यहाँ पर ही इनका Ustilago का जो इन्फेक्शन है या स्मट डिजीज़ देखने को मिलती है। उसके बाद अगर हम सिम्टम्स की बात करें, बड़ा डिस्ट्रक्टिव नेचर का होता है जो कि पूरी की पूरी क्रॉप को ख़राब कर देता है। काले काले स्पोर्स होते हैं जो कि ग्रेन्स में होते हैं और इस इन्फेक्शन के कारण जो भी बालियां हैं वो उनकी हाइट कम हो जाती है, उनकी संख्या कम हो जाती है और ईयर निकलने के मतलब बालियां निकलने के बाद ही इसके सिम्टम्स नज़र आते हैं। हालांकि इन्फेक्शन जो है वो बहुत पहले से पौधे में हो जाता है, लेकिन और वो माइसीलियम अंदर ही अंदर रन करता है, लेकिन जब उस पर फ्लावर्स आ जाते हैं और बालियां बननी शुरू हो जाती हैं तब उसका इन्फेक्शन अपने सिम्टम्स दिखाता है। कवर्ड स्मट और लूज स्मट में अंतर ये होता है कि कवर्ड स्मट के अंदर जो क्लैमाइडोस्पोर्स होते हैं, जो ब्लैक स्पोर्स दिखाई देते हैं, उनको हम टीलियोस्पोर्स या क्लैमाइडोस्पोर्स कहते हैं, जो कि ग्लूम या पेरिकार्प, जो दाना होता है ना गेहूं का, उसकी भित्ति वॉल जो है उसको हम पेरिकार्प कहते हैं, या उसके ऊपर जो एक चुभने वाला जो चीज़ है उसको हम ग्लूम कहते हैं। तो उस ग्लूम या पेरिकार्प से ढके हुए होते हैं जितने अंदर स्पोर्स होते हैं।
मतलब कि ऊपर से तो ग्लूम होता है और अंदर पूरा का पूरा दाना क्लैमाइडोस्पोर्स के इन्फेक्शन से भरा हुआ होता है और उसके पूरा वो पाउडरी मास होता है जो कि कवर्ड होता है। और टिलियोस्पोर्स होस्ट की बालियों की थ्रेशिंग के समय जब उसकी कटाई होती है उस समय ही वो बाहर निकलते हैं। जबकि लूज स्मट के अंदर क्या होता है कि ग्लूम या पेरिकार्प भी पैथोजन के द्वारा नष्ट कर दी जाती है और वो ओपन टू एयर होते हैं। एक पतली सी झिल्ली जो होती है उससे ढके रहते हैं जो कि टूट जाती है और स्पोर्स जो होते हैं वो नग्न हो जाते हैं। तो when they are loose they are open to air, they the infection is called as loose smut, and when they are covered by glumes और pericarps then the infection is called as covered smut. ये आप देख सकते हैं गेहूं का लूज स्मट ऑफ वीट में गेहूं का दाना पूरा काला हो चुका है और ये इसमें जो दिखाई दे रहा है एक स्पोर बना हुआ दिखाई दे रहा है। This is the spore, chlamydospore और teliospore which is germinating. So this is the spore and these are the symptoms which are found in dried grains of wheat. उसके बाद पैथोजन का characteristic, seed borne fungal disease है ये, सिस्टमिक इन्फेक्शन होता है, पौधे के किसी भी भाग में आ, गिर जाता है जब बेसिडियोस्पोर वो जर्मिनेट करता है और जर्मिनेट करके एक माइसीलियम बनाता है जो कि primary mycelium होता है और उस primary mycelium से secondary mycelium बनता है और वो भी secondary mycelium रन करता है और फ्लावर जब बन रहा होता है उस समय उसके अंदर इन्फेक्शन उसके अंदर क्लैमाइडोस्पोर्स बनते हैं और लगभग पाँच से नौ माइक्रोन डायमीटर के होते हैं क्लैमाइडोस्पोर्स जो कि ब्लैक कलर के होते हैं। उसके बाद माइसीलियम की अगर कैरेक्टरिस्टिक देखी तो मैंने आपको बताया primary और सेकेंडरी दो तरह का माइसीलियम होता है। Primary mycelium hyaline cylindrical septate hyphae का बना हुआ होता है जिसके अंदर हर कोशिका के अंदर एक हैप्लॉइड अगुणित केंद्रक होता है with a single haploid nucleus in each cell.
यानी कि the cells are monokaryotic and और हैप्लोमाइसीलियम। न्यूक्लियस हैप्लॉइड होता है और हर कोशिका में एक केंद्रक होता है। Whereas the secondary mycelium consist of hyphae with two two haploid nuclei in each cell. देखिए, केंद्रक हैप्लॉइड ही होगा, लेकिन secondary mycelium में दो होते हैं और primary mycelium में एक होता है। और ये जो डाइकैरियोटिक माइसीलियम बनता है या डाइकैरियोटिक हाइफा बनता है, वो फिर एक प्रोफ्यूज माइसीलियम बना लेता है, क्लैम्प कनेक्शंस के माध्यम से वृद्धि करता है और बहुत सारा secondary mycelium बना लेता है, जिससे कि क्लैमाइडोस्पोर्स बनते हैं। तो ये primary और secondary mycelium के द्वारा होता है। दोनों, दो तरह के माइसीलिया इसमें पाए जाते हैं। उसके बाद में फेवरेबल कंडीशंस कौन सी होती हैं? 16 से 22 डिग्री सेल्सियस कोल्ड क्लाइमेट होना चाहिए इसके लिए, और ह्यूमिड वेदर होना चाहिए, 60 से लेके पिचासी परसेंट तक रिलेटिव ह्यूमिडिटी अगर एटमॉस्फेयर में है और टेम्परेचर 16 से 22 डिग्री सेल्सियस है तो ये स्मट का इन्फेक्शन होने की पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं। उसके बाद में primary जो माइसीलियम है, उस primary mycelium से secondary mycelium बनता है। primary mycelium किससे बनता है? primary mycelium basidiospores से बनता है, जो कि या तो पॉजिटिव स्ट्रेन के होते हैं या फिर नेगेटिव स्ट्रेन के होते हैं। पॉजिटिव स्ट्रेन वाले पॉजिटिव तरह का primary mycelium बना लेते हैं और से या primary हाइफा बना लेते हैं, और जो नेगेटिव स्ट्रेन का है वो नेगेटिव तरह का primary mycelium बना लेते हैं, जो कि जिनके अंदर हर हाइफा में एक अगुणित केंद्रक होता है और मोनोकैरियोटिक होता है। And this mycelium is known as haplomycelium, जो कि बेसिडियोस्पोर्स के अंकुरण से बनता है। अब क्या होता है, primary mycelium ज़्यादा विकसित नहीं होता है और primary mycelium की जो दो सेल्स हैं वो एक पॉजिटिव तरह की और एक नेगेटिव तरह के माइसीलिया, आइदर दी माइसीलिया और दी बेसिडियोस्पोर्स और इन्फेक्शन थ्रेड्स, कोई भी पॉजिटिव और नेगेटिव स्ट्रेन की जो दो सेल्स हैं वो आपस में यूनाइट करती हैं और एक दो केंद्रक वाली कोशिका बना लेती हैं, जो कि जिसका प्रत्येक केंद्रक हैप्लॉइड होता है। एक पॉजिटिव टाइप का न्यूक्लियस होता है, एक नेगेटिव टाइप का न्यूक्लियस होता है। And this procedure is known as dikaryotization. अब dikaryotization कई तरह से हो सकता है। पहला dikaryotization है फ्यूजन बिटवीन First is the fusion between primary hyphae. Primary hyphae के बीच में फ्यूजन से। primary हाइफी कैसे बना? एक पॉजिटिव तरह का बेसिडियोस्पोर है, उसने एक हाइफा बनाया और एक नेगेटिव तरह का बेसिडियोस्पोर उसने एक हाइफा बनाया और उन हाइफी की कोई सेल आपस में फ्यूज़ की और इसमें दो न्यूक्लियाई आ गए। जिस जगह वो कांटेक्ट हुआ दोनों का, उस उस जगह पे दो न्यूक्लियाई आ गए और ये जो कोशिका बनी, इस कोशिका के अंदर एक तो पॉजिटिव तरह का न्यूक्लियस है, एक नेगेटिव तरह का न्यूक्लियस है। ये dikaryotization हो गया। ये तो हो गया पहला तरीका। दूसरे तरीके में क्या होता है, ये पाया जाता है Ustilago मेडिस के अंदर। सेकेंड मेथड है fusion between germ tubes of two basidiospores. एक बेसिडियोस्पोर है जो कि जर्मिनेट किया, जिसने एक जर्म ट्यूब बनाई। दूसरा बेसिडियोस्पोर, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, इसकी जर्म ट्यूब बनी। दो पहले वाले में और इसमें अंतर क्या है, यहाँ पर सेप्टा का फॉर्मेशन हो गया और यहाँ पर दो न्यूक्लियाई इसके अंदर आ गए इस जगह पर, यहाँ पर दो न्यूक्लियाई आ गए और ये एक दो केंद्रक वाली सेल बन गई। पहले और दूसरे में अंतर ये है कि पहले में एक बेसिडियोस्पोर ने जर्मिनेट करके एक बड़ा सारा हाइफा बना लिया, जिसमें कि जो ब्रांच्ड है या अनब्रांच्ड है और उसमें कहीं पे कोई भी कोशिका पॉजिटिव और नेगेटिव आपस में संयुक्त हुए, जबकि इसमें सिर्फ जो जनन नलिका है वो फ्यूज हो रही है। So this is found in Ustilago hordei. Opposite strain के बेसिडियोस्पोर्स की जर्म ट्यूब संपर्क में आती हैं, स्पर्श बिंदु पर उभयनिष्ठ भित्ति विलीन होती है और जनन नलिका का केंद्रक एक जनन नलिका का केंद्रक दूसरे जनन नलिका के केंद्र नलिका में स्थानांतरित हो जाता है और इस तरीके से द्विकेंद्र की प्रावस्था बनती है। और ये जो नई कोशिका बनी जिसके अंदर दो केंद्रक थे, ये अब द्वितीयक कवक जाल में विकसित हो जाती है, secondary mycelium बना लेती है। ये हो गया दूसरी तरह का स्टेज। तीसरी तरह के dikaryotization में क्या होता है, कॉन्जुगेशन बिटवीन बेसिडियोस्पोर्स। एक बेसिडियोस्पोर जो कि पॉजिटिव तरह का था उसके और एक नेगेटिव तरह के बेसिडियोस्पोर के बीच में कॉन्जुगेशन ट्यूब बन गई। This is conjugation tube.
और ये कॉन्जुगेशन ट्यूब के माध्यम से जो एक केंद्रक दूसरे में पहुँच गया, ये एक डाइकैरियोटिक सेल बन गई जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह के न्यूक्लियाई हैं। इसने क्लैंप कनेक्शन के माध्यम से, जो कि प्रीवियस वीडियो में मैं आपको बता चुकी हूँ, क्लैंप कनेक्शन फॉर्मेशन के माध्यम से क्या बना लिया, secondary mycelium बना लिया, जिस secondary mycelium की प्रत्येक कोशिका के अंदर कितने दो हैप्लॉइड न्यूक्लियाई थे। This is the secondary mycelium. Got it? This is the third way of dikaryotization. And the fourth way of dikaryotization is, चौथा तरीका जो है dikaryotization का, उसमें क्या होता है कि बेसिडियोस्पोर्स नहीं बनते। यूनियन ऑफ इन्फेक्शन थ्रेड्स, ये क्या होता है, Ustilago न्यूडा वेराइटी ट्रिटिसाई में होता है। और जो बेसिडियम है जिससे बेसिडियोस्पोर्स बनते हैं, this is basidium, और हर बेसिडियम से बेसिडियोस्पोर ना बनके क्या होता है, उसकी प्रत्येक कोशिका एक इन्फेक्शन थ्रेड बना लेती है। ये इन्फेक्शन थ्रेड बना लेती है। ये पॉजिटिव तरह का, ये पॉजिटिव तरह का, ये नेगेटिव तरह का और ये नेगेटिव तरह का। तो पॉजिटिव और नेगेटिव और positive, this is negative and this is positive, इन दोनों के बीच में यूनियन होता है और डाइकैरियोटिक माइसीलियम बन जाता है। तो इस तरीके से ये चार वेज हैं Ustilago में dikaryotization की। अब जब dikaryotization हो जाता है, यहाँ आप डायग्राम देख सकते हैं, ये बेसिडियोस्पोर्स हैं, ये इन बेसिडियोस्पोर्स ने माइसीलियम बनाया, माइसीलियम की कोई भी सेल कहीं पर भी इस जगह पर यहाँ पर dikaryotization हुआ, यहाँ पर कॉन्जुगेशन ट्यूब बन गई। ये इन्फेक्शन थ्रेड्स हैं, this is infection thread, ये कॉन्जुगेशन ट्यूब बन रही है। ये इन्फेक्शन थ्रेड है जिनका आपस में यूनियन हो रहा है। ये माइनस तरह का, ये नेगेटिव टाइप, ये पॉजिटिव टाइप, इनका आपस में यूनियन होगा और यहाँ पर एक डाइकैरियोटिक सेल बनेगी जिसके प्रत्येक जिसकी जिसके अंदर एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव तरह का न्यूक्लियस है। So these are the photographs showing the Various types of dikaryotization. Now clamp connection कैसे बनता है? टर्मिनल सेल, वो सेल जिसमें दो न्यूक्लियाई हैं, एक पॉजिटिव तरह का और एक नेगेटिव तरह का न्यूक्लियाई। इसमें एक इस तरीके से लूप बन जाता है, केंद्रक दो में विभाजित हो जाता है। ऐसे ही ये ब्लैक वाला केंद्रक है, ये भी दो में विभाजित हो रहा है। ये जो ब्रिज बना ये इसी सेल में आगे जा कर के कनेक्ट हुआ और ये दोनों न्यूक्लियाई में से एक, एक तरफ रह जाता है, दूसरा आगे सरक जाता है। और ये जो ट्रांसपेरेंट वाले जो न्यूक्लियाई हैं, जो कि आप पॉजिटिव स्ट्रेन का कह सकते हैं इसको, नेगेटिव वाला तो सीधे सीधे खिसक गया, कोई भी खिसक सकता है, पॉजिटिव भी खिसक सकता है डायरेक्टली, और नेगेटिव इस ब्रिज के थ्रू आ सकता है, या अगर नेगेटिव डायरेक्टली जा रहा है तो पॉजिटिव वाला ब्रिज के थ्रू आया है, वो इस ब्रिज में से होता हुआ आकर के इसी सेल में दूसरी, अ, उसके थोड़ी सी दूरी पर जा कर के कनेक्ट हो जाता है और वहाँ एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव पहुँच जाता है और सेल के बीच में एक सेप्टम का फॉर्मेशन होता है। जैसा कि हमने एगेरिकस में पढ़ा था, वहाँ पर डोलीपोर सेप्टा बनते थे, but in this case this septa are simple, there is no dolipore septa. Clamp connection होता है लेकिन डोलीपोर सेप्टा नहीं बनते और इस तरीके से एक सेल से दो सेल्स बन जाती हैं। So this is the method of multiplication of cells with the help of clamp connections. Now क्या होता है कि जो बेसिडियोस्पोर्स बनते हैं वो प्रोमाइसीलियम से बनते हैं। जो, अ, क्लैमाइडोस्पोर होता है, this is chlamydospore या टीलेटोस्पोर या स्मट स्पोर हम कहते हैं। इसके अंदर दो केंद्रक दिखाई दे रहे हैं आपको, प्रत्येक स्पोर में दो केंद्रक दिखाई दे रहे हैं। ये दोनों केंद्रक आपस में यूनाइट होते हैं, कैरियोगैमी होती है। You can see here karyogamy, केंद्रक संलयन होता है। और ये किस जगह होता है? ये टीलेटोस्पोर्स जो होते हैं वीट में जब फ्लावरिंग हो रही होती है उस फ्लावर में इन्फेक्शन पहुँच जाता है, चाहे किसी पौधे के किसी भी भाग में इन्फेक्शन हुआ हो। बेसिडियोस्पोर से माइसीलियम रन करके secondary mycelium बनता है। secondary mycelium पूरे पौधे के अंदर आगे ट्रेवल करते करते अल्टीमेटली फ्लावरिंग वाली जो प्लेस है वहाँ तक पहुँच जाता है। और वहाँ पहुँचने के बाद उस secondary mycelium से टेल्यूटोस्पोर्स बन जाते हैं या क्लैमाइडोस्पोर्स या स्मट स्पोर्स, ये कई सारे नाम हैं इसके, वो बन जाते हैं। हर एक में दो न्यूक्लियाई थे क्योंकि वो डाइकैरियोटिक माइसीलियम से बना था। dikaryotization हुआ, डाइकैरियोटिक सेल बनी, क्लैम्प कनेक्शन से डाइकैरियोटिक माइसीलियम बन गया, जो कि प्लांट के अंदर ट्रेवल करता हुआ अल्टीमेटली जब उसमें फ्लावरिंग हो गई तो वो उस जगह पहुँच गया। वहाँ पहुँचने के बाद जब सीड बनने लग गया या ओवरी था, ओवरी के अंदर उसने जितना भी माइसीलियम था वो उसकी माइसीलियम की प्रत्येक कोशिका एक क्लैमाइडोस्पोर में कन्वर्ट हो जाती है। उस पर उसमें जिलेटिन का कवरिंग हो जाती है, एक थिक वॉल बन जाती है और उस प्रत्येक कोशिका के अंदर जो डार्क कलर है ना, जो ब्लैक कलर है या डार्क ब्राउन कलर है, that is due to the deposition of gelatin over the spore. अब क्या होता है कि इसकी दो केंद्रक थे, वो दोनों केंद्रक आपस में संयुक्त हो जाते हैं, कैरियोगेमी हो जाती है। कैरियोगेमी के पश्चात अर्धसूत्री विभाजन होता है इसमें, और वीट के फ्लावर पे ये जर्मिनेट होता है और एक प्रोमाइसीलियम बना लेता है। क्या बना? प्रोमाइसीलियम। प्रोमाइसीलियम के अंदर कितनी ये जो न्यूक्लियस है, फिर इसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है और पॉजिटिव और नेगेटिव तरह के स्पोर्स बन जाते हैं। जो स्पोर्स जो होते हैं, जो कि basidiospores होते हैं, ये जर्मिनेट करते हैं, ये फिर dikaryotization करते हैं। dikaryotization करने के बाद में इनके अंदर सीड इन्फेक्ट हो जाता है, बाली थी, सीड इन्फेक्ट हो जाता है। सीड इन्फेक्ट होने के बाद में फिर से टेलिटोस्पोर्स बन जाते हैं। So this is the life cycle of Ustilago. अब इसमें दो तरह की लाइफ साइकिल होती है, दो तरह का रिप्रोडक्शन होता है। अगर हम देखें ब्रॉडली तो एक तो होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है वो basidiospores, दो तरह के स्पोर्स बने इसमें, एक तो basidiospores बने और दूसरे टीलियोस्पोर्स या टेलियोटोस्पोर्स या क्लैमाइडोस्पोर्स या स्मट स्पोर्स। तो जो basidiospores होते हैं उनके अंदर होती है बडिंग, मुकुलन होता है।
और लैंगिक जनन जो होता है वो क्लैमाइडोस्पोर्स द्वारा होता है। तो ये हो गया इसका रिप्रोडक्शन। टीलियोस्पोर्स का निर्माण होस्ट के जो कवक के secondary mycelium से हुआ, फ्लावरिंग के समय स्पाइकलेट्स में पहुँच गया, ओवरी में प्रवेश कर गया, वहाँ पे उसने बहुत सारा माइसीलियम बना लिया। कवक तंतु विभाजित होकर छोटी छोटी कोशिकाओं में कन्वर्ट हो गए, जिनको स्पोरोजिनस हाइफी कहते हैं, और प्रत्येक कोशिका से एक टेलिटोस्पोर्स बन जाता है। और टेलिटोस्पोर्स फिर से इनका प्रकीर्णन होता है। देखिए, basidiospores जो बनते हैं वो भी मल्टीप्लाई करते हैं, और एक बेसिड बेसिडियम में से बेसिडियोस्पोर बना, लेकिन उसमें स्टेरिगमेटा नहीं पाया जाता बेसिडियोस्पोर में, जैसा कि हमने देखा था दूसरी फंजाई के अंदर basidiospores में जब बनते हैं बेसिडियम से तो स्टेरिगमेटा के थ्रू वो कनेक्टेड होते हैं बेसिडियम में, लेकिन इसमें स्टेरिगमेटा नहीं पाया जाता। बेसिडियम एक उभार की तरह से होता है और बेसिडियम बेसिडियम में एक उभार बन जाता है, और बेसिडियम का जो न्यूक्लियस है, क्योंकि अर्धसूत्री विभाजन के बाद में चार न्यूक्लियाई बन गए, दो पॉजिटिव दो नेगेटिव, दोनों न्यूक्लियाई में फिर से माइटोटिक डिवीजन होगा, एक न्यूक्लियस तो उस उभार में चला जाएगा और बेसिडियोस्पोर का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब ये जो बेसिडियोस्पोर्स बनते हैं ये डायरेक्टली भी जर्मिनेट कर सकते हैं अगर फेवरेबल कंडीशंस हैं, अन्यथा ये क्या करते हैं, इनमें बडिंग होती है और ये बहुत सारे बेसिडियोस्पोर्स बना लेते हैं जो कि प्रकीर्णित होते हैं। और जो टेलिडोस्पोर्स होते हैं वो टेलिडोस्पोर्स भी क्या करते हैं, वो भी वापस से टेलिडोस्पोर्स बनाते हैं, प्रकीर्णित होते हैं और फिर से अंकुरित होकर के हेल्दी प्लांट के ऊपर डायरेक्टली secondary mycelium बना लेते हैं, क्योंकि टेलिडोस्पोर्स तो दो केंद्रक वाले होते हैं तो वो डायरेक्टली secondary mycelium बना लेते हैं। और अगर बेसिडियोस्पोर से माइसीलियम बनता है तो वो हैप्लॉइड बनता है, फिर उसमें dikaryotization होता है। तो ये मेथड हो गया मल्टीप्लिकेशन का। अब क्या है कि अगर ये डिजीज़ हो जाती है तो इस ये बड़ी सीवियर डिजीज़ है, इसका management कैसे किया जाए। जो सीड्स होते हैं जिनको हम उगाते हैं, जिनको बोते हैं हम, उन सीड्स को यदि हम कार्बोक्सिन टू ग्राम्स पर केजी सीड के हिसाब से बोने से पहले अगर उससे ट्रीटमेंट दे देते हैं तो इन्फेक्शन नहीं होता है। अगर हम resistant varieties, smut resistant varieties से फॉर एग्जांपल सोनालिका है, कल्याण 227 है, पी वी एटीन है, डब्ल्यू जी थ्री ज़ीरो सेवन है, एन पी थर्टीन है और सी थ्री नॉट टू है, इनको अगर हम उगाते हैं तो उस पर स्मट का इन्फेक्शन नहीं होता। These varieties are smut resistant varieties. उसके बाद में अगर फिर भी अगर इन्फेक्शन होता है तो जो हेड्स है, हेड्स माने जो इन्फ्लोरेसेंस है, जो पुष्पक्रम है, उस पुष्पक्रम को हम निकाल के, पुष्पक्रम को क्या निकालना क्योंकि सिस्टमिक इन्फेक्शन है तो हम पूरे पौधे को ही उखाड़ लेते हैं जिसमें इन्फेक्शन होता है, उसको लेकर के और सेकेंडरी स्प्रेड को अवॉइड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसको गाड़ देते हैं मिट्टी के अंदर। फिर फंजीसाइड जैसे कार्बोक्सिन वगैरह का विटावैक्स जो होता है उसका point one two five percent solution या टेबिकोनाजोल फोलिकुलर का पॉइंट टू परसेंट सोल्यूशन का स्प्रे करते हैं पौधे के ऊपर, जिससे कि स्मट की इन्फेक्शन को रोका जा सकता है। तो these are a few management methods और physical and chemical control measures for the control of the disease. This is all for smut or Ustilago. Thank you.